परिचाय हम अपने दैनिक जीवन में घन का प्रयोग अक्सर करते हैं उधारण के लिए घन एक्ठोस आक्रिती होती है हम घन का आयतन गनित के सुत्र से ग्याद कर सकते हैं यह हमारे दिन प्रतिदिन के जीवन में समानिता प्रयोग किया जाता है उधारण के लिए मान लीजिए कि आपके पास एक घना का डिपा है जिसमें थोड़ी मात्रा में तेल है बॉक्स में कितना तेल है? आप घन के आयतन का प्रयोग करके आप तेल की मात्रा जान सकते हैं उद्देश्य इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे घन को पहचानना अभाज्य कुरंधखंड विधी के प्रयोग के लिए घन को पहचानना घन की विशेष्टाएं बताना घनमूल को पहचानना घन और घनमूल के बीच विभेद करना किसी पून घन का अभाज्य कुरंधखंडन की सहयता के बिना घनमूल ग्यात करना पून घन किसी संख्या का घन तब प्राप्त होता है जब उस संख्या की घात तीन करती जाती है घन का आयतन बराबर है S घन के जब किसी संख्या को उसी से तीन बार गुणा करते हैं तो हमें उस संख्या का घन प्राप्त होता है दो का घन बराबर है आठ के पाँच का घन बराबर है एक सु पचीस के आठ और सत्ताइस प्राकृतिक संख्याएं है जो क्रमशाह प्राकृतिक संख्याओं दो और तीन का घन है ऐसी संख्याओं को घन संख्याएं कहते हैं उदाहरण पून घन बनाने के लिए 500 को किस सबसे चोटी संख्या से गुणा करना होगा हल हमने देखा है कि 500 बराबर है दो घन गुणा पांच घन के अतहा गुणन खंडन को 23 के समुह में बनाने के लिए हमें 500 को 2 से गुणा करना चाहिए उदारण 686 को पून घन बनाने के लिए किस सबसे छोटी संख्या से भाग देना होगा 686 का गुणन खंडन करके हमें यह प्राप्त होगा गुणच साथ तीन के समुह में है लेकिन दो अकेले है इसलिए यदि इसमें दो से भाग दिया जाए तो संख्या पून घन बन जाएगी 686 को दो से भाग करने पर यह पून घन बन जाएगा संख्याओं के घन की विशेश्टाएं सम संख्या और विशम संख्या का घन यदि किसी समसंख्या को स्वयम से तीन बार गुणा किया जाए, तो परिणाम एक समसंख्या ही होगा। उधारन स्वरूप यदि एक विशम संख्या को स्वयम से तीन बार गुणा किया जाए, तो परिणाम एक विशम संख्या होगा। उधारन स्वरूप किसी प्राकृतिक समसंख्या का घन एक समसंख्या होता है रणात्मक पूणांकों का घन नीचे दिये गए कुणन को देखिए हम इस निशकर्ष पर पहुँशते हैं कि रणात्मक पूणांक का घन रणात्मक पूणांके होता है किसी परिमै संख्या A बटे B का घन निम्नप्रकार से है घनमूल यदि 2 का घन 8 है तो 2 को 8 का घनमूल कहा जाता है हम घनमूल को इस जिन से प्रदशित करते हैं घनमूल किसी दी गई संख्या का घनमूल वो संख्या होती है जिसका घन दी गई संख्या के बराबर है किसी पूर्ण का अभाज्य गुणन खंडन द्वारा घनमूल प्राप्त कीजिए उदारण 1728 का घनमूल प्राप्त कीजिए हल दी गई संख्या का अभाज्य गुणन खंडन कीजिए समान गुणन खंडों का त्रिक बनाईए प्रतेक त्रिक से एक अभाज्य संख्या लीजिए और उनका गुणन खंड बनाईए वांचित घनमूल बारा है जिसे हम इस प्रकार लिख सकते हैं रणात्मक संख्या का घनमूल हमने देखा है कि रणात्मक पूरांक का घन भी रणात्मक पूरांक ही होता है उधारन सो रूप समानिता यदि एक धनात्मक पूरांक है अतहा एक रणात्मक पूरांक का घनमूल प्राप्त करने के लिए इसके पूरांक का घनमूल ग्यात कीजिए और उसके पहले रिन का चिन हिन लगा दीजिए उधारन सरूप पूनांकों के गुणंखंड का घनमूल उधारन सरूप परिमय संख्याओं का घनमूल हम पहले ही देख चुके हैं इसे इस परकार लिखते हैं उधारन का घनमूल ग्यात कीजिए हल सारांज आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संख्येप में दोहराएं किसी संख्या का घन उस संख्या की घात तीन होती है घन संख्या या पून घन एक प्राकृतिक संख्या होती है जो किसी प्राकृतिक संख्या का घन होता है एक पून घन समान गुणन खंडों के त्रिक के रूप में व्यक्त किया जा सकता है सम प्राकृतिक संख्याओं का घन सम और विशम प्राकृतिक संख्याओं का घन विशम प्राकृतिक संख्या होता है रिनात्मत पूरांग का घन रिनात्मत पूरांग होता है किसी परिमय संख्या का घं इस प्रकार होता है किसी दी गई संख्या का घंमूल वह संख्या होती है जिसका घं दी गई संख्या के बराबर हो रनात्मक संख्याओं का घनमूल रनात्मक होता है किसी परिमे संख्या A बटे B का घनमूल ये होता है